हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं ट्राई कलर dhokla. तो Independence day आने वाला है, उसके लिए हम ये dhokla बनाकर तैयार करेंगे। तीनों कलर का ये dhokla बहुत ही परफेक्ट, स्पॉन्जी और टेस्टी बनने वाला है। ये सूजी से बनता है तो काफ़ी हेल्दी भी है, एकदम नो फेल रेसिपी है। कोई भी इसे बनाए पहली बार में बिल्कुल परफेक्ट बनता है। इसके साथ बनाएंगे एक स्पेशल वाली चटनी जो इसके टेस्ट को और भी बढ़ा देगी। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। Hello friends, welcome to Taste Unfold. अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। सबसे पहले हमें चाहिए एक कप सूजी, ये मैंने बारीक वाली सूजी ली है। फिर हम इसमें डाल देंगे एक कप दही, दोनों चीजों को मिला लेंगे। यहाँ पर आप इस चीज का ध्यान रखें कि हमें बारीक वाली सूजी लेनी है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप उसको एक बार मिक्सी में थोड़ा सा पीस लें और फिर उससे dhokla बनाएं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप पानी। पानी हमें एक साथ नहीं डाला है, पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और फिर उसे मिक्स करते जाएंगे। अब हम सभी चीजों को मिक्स कर लेंगे और फिर इसे दस मिनट तक रेस्ट करने देंगे। जब तक डो रेस्ट करता है तब तक हम स्टीमर तैयार कर लेते हैं। तो ये मैंने स्टीमर में पानी डाल दिया है, इस पे ये प्लेट लगा दी है और अब हम इसको ढक देंगे। अगर आपके पास स्टीमर ना हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कोई बड़ा पतीला ले लें, उसमें कोई भी कटोरी या फिर कोई भी छोटा सा स्टैंड रख दें और फिर उसे ढक दें। डो ने रेस्ट कर लिया है तो ये देखिए आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, हमें इसे इतना गाढ़ा रखना है, बहुत पतला हम नहीं करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल, आधा छोटी चम्मच नमक और आधा छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च। नमक को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। आज हम dhokla ग्लास में बनाएंगे तो उसके लिए पहले ग्लास को इस तरीके से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो मैंने तीन इक्वल साइज के ग्लास ले लिए हैं, इनको ग्रीस कर लिया। अब जो बैटर है उसे हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे इक्वली। तो मैंने बैटर को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। अब हमें चाहिए कलर, तो ये मैंने ऑरेंज और ग्रीन फूड कलर ले लिया है। तो कुछ बूंदे ये मैंने हरे रंग की इसमें डाल दी है और जो दूसरा वाला पोर्शन था ये देखिए इसके अंदर मैंने ये ऑरेंज कलर डाल दिया है। अब इसे मिला लेंगे तो तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये फूड कलर आपको आसानी से किसी भी डिपार्टमेंटल स्टोर पर मिल जाएगा या फिर आप इसको ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। अब मैंने लिया है ये एक इनो फ्रूट सॉल्ट, तो इसका एक सैशे लिया है। इसको जो हमारी बैटर के तीनों पोर्शन है इसमें हम इक्वली डिवाइड कर देंगे। फिर इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे और फिर इसको ग्लास में पोर कर देंगे। पहले आप इसमें फ्रूट सॉल्ट डालें, थोड़ा सा पानी डालें, फिर मिक्स करें और फिर इसको पहले ग्लास में डाल दें। अब जो दूसरा वाला पोर्शन था उसमें भी हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। फ्रूट सॉल्ट हमने पहले ही डाल दिया था, इसको भी एक ग्लास में निकाल देंगे। यहाँ पर जो मैंने dhokla बनाया ये दो क्वांटिटी के लिए, दो लोगों के लिए, दो सर्विंग है ये। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो आप सभी चीज़ों की क्वांटिटी को डबल कर दें। जो वाइट वाला था इसे हम वाइट ही रखेंगे। इसमें मैंने थोड़ा सा फ्रूट सॉल्ट डाला था और इस पर पानी डाल दिया है। अब हम इसको भी ग्लास में निकाल लेंगे। तो ये देखिए तीनों ग्लास मैंने फिल कर लिए हैं, हमारा स्टीमर भी रेडी हो गया है। तीनों ग्लास को हम इसमें रख देंगे और इसे ढककर 20 मिनट तक स्टीम होने देंगे। तो जब तक dhokla बनकर तैयार होता है तब तक एक स्पेशल वाली चटनी बना लेते हैं। तो चटनी के लिए हमें चाहिए आधा कप भुनी हुई मूंगफली। मूंगफली का छिलका मैंने उतार लिया है। फिर इसमें डाल देंगे आधा कप भुना हुआ चना, दो तीन टुकड़े नारियल के, मैंने कच्चा नारियल लिया है ये। फिर इसमें डाल देंगे तीन से चार लहसुन की कलियां और तीन चार हरी मिर्ची। फिर इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और दही। तो मैंने आधा कप इसमें दही डाल दिया है। सभी चीजों को ग्राइंड कर लेंगे और फिर इसमें आधा कप पानी डालकर इसको फिर से ब्लेंड करेंगे। अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। ये चटनी अभी काफी गाढ़ी है तो इसकी कंसिस्टेंसी को हम बाद में एडजस्ट करेंगे।
अब जार में थोड़ा सा पानी और डालेंगे और फिर इसको चटनी में मिक्स कर लेंगे। तो जिस भी कंसिस्टेंसी की चटनी आपको पसंद आती है, आप उसको उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस ये चटनी बनकर तैयार है। अब हम इस पर तड़का लगाएँगे। तड़के के लिए हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए, बस हम एक चम्मच तेल को गर्म करेंगे और फिर उसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच सरसों या राई, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप ले सकते हैं। फिर इसमें डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च। तो लाल मिर्च को मैंने तोड़ लिया है और अब हम इसको चटनी के ऊपर डाल देंगे। इसे हल्के से मिला लेंगे। ये हमारी बहुत ही टेस्टी एकदम स्पेशल वाली चटनी बनकर तैयार है। आप इसको फ्रिज में रखकर दो तीन दिन तक खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। तो जब भी आप कोई भी नाश्ता बना रहे हैं उसके साथ इसको सर्व कर सकते हैं और जो हम dhokla बनाने वाले हैं उसके साथ तो ये बहुत अच्छी लगेगी। तो ये देखिए जो dhokla है वो अच्छे से फूल गया है, प्रॉपरली स्टीम हो गया है। इसे हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। तो 10 मिनट तक इसे ठंडा होने देते हैं और फिर हम इसको डीमोल्ड कर लेंगे। ये जो dhokla है इसको बाहर निकाल लेंगे। अब इस तरीके से चाकू से हम किनारे अलग कर लेंगे और फिर इसको डीमोल्ड करेंगे। तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। इसे हल्का सा टैप करेंगे और इस तरीके से निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट कलर आया है इसका। टेक्सचर भी इसका एकदम परफेक्ट है। देखिए कितने स्पंजी बने हैं ये। तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या फिर आप इसे ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हैं तो आप इस पर आप तड़का लगा सकते हैं। तो तड़का लगाने के लिए एक पैन में डाल देंगे दो चम्मच ऑयल, फिर इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच राई और आधा छोटी चम्मच तिल। सभी चीज़ों को स्प्लेटर होने देंगे। फिर इसमें डाल देंगे चार से पाँच हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने बीच में से कट कर लिया है। फिर इसमें डाल देंगे दस से बारह करी पत्ता और फिर तड़के को सारे ढोकले पर डाल देंगे। इसे फैला लेंगे। तड़का लगाने से ढोकले का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो ये हमारा एकदम परफेक्ट, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी dhokla बनकर तैयार है। ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। इसे ज़रूर से बना के ट्राई करें। ये देखिए कितना परफेक्ट और स्पंजी है ये। तो आप इसे स्पेशल वाली चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या आप इसे लंच बॉक्स में पैक कर कर भी ले जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की रेसिपी। ये आपको कैसी लगी ये हमें ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर ज़रूर से फॉलो करें हमसे जुड़े रहने के लिए। आपसे फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.